दज़कास नियूज से मैं रविकांद मैं आज बात करने वाला हूँ विहार पूलिस वेकेंसी पे 2017 जुन जुलाई में जो वेकेंसी आई थी लगए 10,000 पूलिस वेकेंसी उस वक्त आई थी और उसमें मात्र 64 जेनरल कटेगरिज के बच्चों का ही बहाली लिया गया वो कहीं न कहीं एक सरकार की समाज के प्रती एक जो वेवस्था है अगड़ी पिछडी जातियों का वो भी दिखलाता है पिछली बार अखवारों में भी आया था कि 64 ही समान स्रेनियों के बच्चे के क्यों हुए और फिर सोसल साइडों पे भी कई बार ये बाते उठकर आती हैं कई लोग लिखते हैं और इस बार कॉंग्रेस के एक बिधायक ने जिस प्रकार से बिधान परसत में प्रेम चन्मिस्रा ने ये सवाल उठाया मुखर होकर पुर्जोर तड़िके से सरकार के तरब से जवाब आया कि हमें आकड़ा चाहिए या यह वो करके सरकार के तरब से भी घोल मुल जवाब दिया जाने लगा तो उन्होंने स्वेथ पत्र की मांग की और ये कहीं न कहीं सरकार की वेवस्था को दिख लाता है कि आखिर 64 समान स्रेणियों की बच्चे के कैसे हुए उसमें भी 69 महिलाओं का हुआ और 5 केवल पूरुसों का हुआ 99 सिपाही बहाली में ये कहीं न कहीं एक परकार से 64 जो बताया जा रहा है अगर ये सही है तो समाज में कहीं न कहीं एक परकार से एक तुरुटी पूर्ण वेवस्था को जन्म दिया जा रहा है और इस परकार से ये सरकार की गलत मनोदसा और नियत को भी दिखलाता है कि सरकार समाज के सभी बर्गों को साथ लेकर चलने में सच्छम नहीं है जातपात और बढ़ता है जातपात में जिस परकार से समाज में आपसी मतवेद हो जा रहे हैं तो यही बाते कहना चाहते थे कि लवगग 10,000 सिपाई वेकेंसी में 64 जेनरल के बच्चों का हुआ ये सरकार की विधिविवस्था के उपर एक बहुत बड़ा प्रसंचिन है और ये सवाल बार बार होगा अगर इसमें गरबड़ी हुई है तो इसे रद करने की प्रकिरिया सुरू की जानी चाहिए और इसके अच्छी धंसे जाच होनी चाहिए ताकि यहां के मुख मंत्री से लेकर जो इसके लेने वाले प्रकिरिया जो है वो सभी संदेह के घेरे में हैं कि आखिर ऐसे क्यों कैसे हो गया कहीं ने कहीं चिन्हित किया गया है समाने स्रेनी के चैनल को सबस्क्राइब करें